आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
लॉकडाउन के दौरान खाने का संकट गरीबों के सामने नहीं, बल्कि पशुओं के सामने भी आ खड़ा हुआ है। ऐसे में इंसान इंसान की मदद तो कर ही रहा है, साथ ही सरकार भी गरीबों तक मदद पहुंचाने का काम कर रही है। पशुओं के सामने आज भी उनके भोजन का संकट गहराता जा रहा है। ऐसे में कुछ सामाजिक संस्थाएं हैं जो संकट की घड़ी में भी जितना संभव हो सकता है उतनी मदद पशुओं के लिए कर रहे हैं। एक तरफ पूरे ज़िले में लॉकडाउन हुआ है, दूसरी तरफ लगातार कोरोना वायरस के मामले भी बढ़ते जा रहे हैं। साथ ही साथ हॉटस्पॉट की संख्या भी 40 से अधिक पहुंच गई है। ऐसे में लोग अपने घरों में ही रहना ज़्यादा सुरक्षित समझ रहे हैं। साथ ही साथ उनके खाने पीने की व्यवस्था का भी ख्याल सरकार और ज़िला प्रशासन द्वारा रखा जा रहा है। आवश्यकता पड़ने पर सभी को हर संभव मदद पहुंचाई जा रही है। लेकिन ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि आज भी ताजनगरी की सड़कों पर सैकड़ों गाय और अन्य पशु हम इंसानों का इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई आएगा और उनके लिए भोजन पानी की व्यवस्था करेगा। लेकिन ज़्यादातर देखने को मिला है कि आज भी काफ़ी पशु कूड़े के ढेर पर अपना भोजन ढूंढते हुए नजर आते हैं। लेकिन वहीं इससे हटकर भी एक तस्वीर है जो हमें न्यू शाहगंज स्थित कोठी मीना बाजार पर देखने को मिली। पशुओं के भोजन की व्यवस्था के लिए एक स्थल बनाया गया है, जहां पर कुछ सामाजिक संस्थाएं और कुछ स्थानीय लोग इन पशुओं के लिए हरे चारे और घर में बची रोटियों के साथ साथ पानी की व्यवस्था कर रहे हैं। इस पर साधु संतों का कहना है कि गरीबों के भोजन की व्यवस्था करना और उनका ख्याल रखना सरकार की जिम्मेदारी है, लेकिन इन बेजुबान पशुओं के लिए भोजन की व्यवस्था करना आपकी और हमारी जिम्मेदारी है। हमें ये प्रयास करना होगा कि इन पशुओं के लिए दो वक्त के भोजन के लिए अपने भोजन में से दो दो रोटियां हर कोई निकाल सके, ताकि हम इंसानों की तरह ये जीव जंतु भी भूखे ना सोएं।
जहाँ एक और देश पूरा लॉकडाउन का पालन कर रहा है, अपने परिवार को पूरा समय दे रहा है, ऐसे में जो बेजवान हैं या बेसहारा पशु हैं, चाहे गाय हों या अन्य कोई हों, इनके लिए भी हमारी एक छोटी सी जिम्मेवारी बनती है कि हम लोग अपने आस पड़ोस में देखें कोई गाय भूखी तो नहीं है। और अगर हम लोग दो रोटी भी अगर उनके लिए निकाल पाएंगे ना, तो मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा किसी पर ज़्यादा वजन आएगा। और ये हमारे ही तो भरोसे हैं, इनका भी हमारे और आपके अलावा कौन है। बहुत लोग कर रहे हैं, अच्छा लगा आज देख करके लोगों को कि लोग बहुत गायों की सेवा कर रहे हैं, हरा चारा ला रहे हैं और डाल रहे हैं सुबह ही सुबह, बहुत अच्छा लगा। आपकी इस अपील का, इस सहयोग का हम लोग बहुत सम्मान करते हैं और गरीब सेना परिवार आपका हार्दिक सम्मान करती है।
पशुओं की मदद करने वाली संस्थाओं और लोगों की शहर के कई बुद्धिजीवी उनके काम की सराहना कर रहे हैं। साथ ही साथ अपील कर रहे हैं कि और भी लोग आगे निकल कर आएं, ताकि इस संकट की घड़ी में कोई भी पशु पक्षी भूख का शिकार न हो सके। Anil, sea news, Agra.